अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स तो आज मैं आपके साथ स्वीट डिश की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो बहुत ही टेस्टी और जायकेदार लगता है और बहुत इजी वे में बन जाता है। तो चलो बनाना स्टार्ट करते हैं। यह है shrikhand. मैंने आधा किलो दही लिया था। बाज़ार वाली दही है ये। आप लोग घर की बनी हुई दही भी ले सकते हो। अभी एक बॉल लेना है, इसके ऊपर ये छन्नी रखना है और एक कॉटन का कपड़ा रखना है। इसके अंदर ये दही डाल देना है ताकि इसके अंदर जो पानी है वो अच्छी तरह से निकल जाए। अब इस कपड़े को अच्छी तरह गांठ बांधकर लटका देंगे ताकि इसके अंदर का पानी जो है वो पूरा निकल जाए। इसी तरह इसको हम गांठ बांधकर पाँच छः घंटे के लिए रख देंगे ताकि इसके अंदर जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए और दही काफ़ी गाढ़ी सी हो जाए। अब इस कपड़े में से हम दही निकालेंगे। अच्छी तरह से इसकी गांठ खोल लेंगे और देख सकते हो आप लोग ये दही काफ़ी हद तक के इसका पानी निकल चुका है। देखिए पानी इतना निकला है। पाँच छः घंटे तक के रखते हैं इस तरह, पानी ये पूरा निकल जाता है और दही काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है। ये पानी हम कढ़ी बनाने में यूज़ कर सकते हैं। इससे कढ़ी बहुत अच्छी टेस्टी बनता है। अब ये दही को हम एक बॉल में निकाल लेंगे। इस तरह काफ़ी गाढ़ी सी दही निकल कर बनी है हमारी। अब अभी इसको विस्क की मदद से अच्छी तरह से फेंट लेना है। अच्छी तरह इसको फेंटेंगे, इससे हमारे shrikhand बहुत ही अच्छा टेस्टी बनता है। जितनी, जितना ज़्यादा ही अच्छा फेंटा होगा, स्मूथी सा बैटर बनना चाहिए। शक्कर है, फाइव टेबल स्पून शक्कर भी ऐड करना है। शक्कर डालने के बाद इसको अच्छी तरह से हम फेंट लेंगे। वन पिंच इलायची पाउडर भी ऐड करना है।
ये सब डालने के बाद अच्छी तरह से इसको फेंट लेना है। बहुत ही स्मूथी सा बैटर बनाना है, बहुत स्मूथ एकदम सॉफ्ट सा बनना चाहिए। इससे हमारी shrikhand बहुत ही टेस्टी बनता है। अच्छी तरह इसको फेंट लेंगे। देख सकते हो आप लोग काफ़ी क्रीमी बनते जा रहा है ये बैटर। अभी हमारी shrikhand तैयार है। Shrikhand देखो काफ़ी क्रीमी और बहुत ही स्मूथ सा बैटर लग रहा है। अब इसके अंदर हम मलाई टू टेबल स्पून ऐड करेंगे, उससे हमारी shrikhand का टेस्ट बढ़ जाता है। वो डालने के बाद भी अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इसी तरह इसको मिक्स जितना ज़्यादा ही अच्छा फेंटा होगा उतने ज़्यादा ही shrikhand टेस्टी बनता है। अब ये हमारा shrikhand बनके तैयार हो चुका है। अभी हम इसको एक बर्तन में सर्व करेंगे। आप लोग देख सकते हो काफ़ी बहुत ही स्मूथ और बहुत ही टेस्टी लग रहा है, क्रीमी से लग रहा है। अभी हम इसको सर्व करते हैं। तो देख सकते हो फ्रेंड, इसको मैंने मिट्टी के बर्तन में सर्व किया है। आप कोई भी बर्तन में कर सकते हो। इससे हमारी shrikhand का लुक बढ़ जाता है। ये मैंने केसर लिया था, केसर के धागे दूध के अंदर भिगो के रखे थे। उस डेकोरेटिंग के लिए मैंने ये यूज़ किया है। इससे हमारे shrikhand बहुत ही अच्छा टेस्टी बनता है। ड्राई फ्रूट्स भी ऐड करना है। आप लोग कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हो। मैंने काजू, बादाम और पिस्ता लिया है। इसको लास्ट में मैंने ऐड किया है। तो आप लोग देख सकते हो काफ़ी टेस्टी और बहुत ही लजीज लग रहा है। एकदम बाज़ार जैसा shrikhand लग रहा है। और फ्रेंड्स, सच में खाने में बहुत ही टेस्टी था। तो आप लोग भी एक बार ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और मेरी वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर भी करो। आप लोग को ये कैसा लगा ज़रूर बताना। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।